मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं आपको किकबोक्सिंग के बारे में बता रहा हूं जो हमारी किकबोक्सिंग गेम है वो इस्कूल नैशनल गेम में से अफलेटिड है और जो School National Game की टीम जाती है हर स्टेट की तरफ से Director of Education के Approval और कहें तो ट्राइल लेने के बाद स्टेट को रिपेसेंट करते हैं नेशनल लिपे Director of Education को हर स्टेट की टीम से बोलते हैं School National Game और School National Game में मेरे कई स्टूडेंट ने SGFI में Gold Medal मारा हुआ है जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ और SGFI में Gold Medal की Scholarship है 20 या रुपे और सिल्व मेडल की है 16 जा रुपे और ब्रांज मेडल की है 11 जा रुपे तो मेरे कई बोक्सिंग में कई स्टूडेंट के स्टूडेंट पे लास्ट येर जानपूर यूश्विद याले में एक लाग की स्कॉलर्शिप मिली है तो कि बोक्सिंग गेम एक मार्शिल आट के रुप में भी देखा आता है और अपना इससे हमारा कोई दिखा रहा है कोई बोक्सिंग की में तो अभी उसको देखिए आप लाकर स्टेट के सबसे स्टेट लेवल और नेशनल लेवल पर मेडल मानने पर मेरे कई बार निस्पेपर में एड़ भी आई है आर्टिकल तो आप देखिए आराम देखिए करें कि ये द्याद उनक चाला में भी आया था एक बार और ये यूपी में भी आया था था ये बोक्सिंग का जाओं में सटीग डिस्ट्रीब्यूट किये थे महां पर हमने मैंने सेमिनार लिया था मापर बोचिस का स्टूडेंट्स का तो ये देखते रहिए छे के लाड़ियों ने जीते पदक वहाँ वहाँ मैंने आपको बताएं मेरे सेमिन मडल भी आया था तो ये लिखा वहाँ नाम देखिए भगवान सिंग और ये हमारा हुआ था 2011 में सीरिया नैशनल चैंपेंशिप वो शुकी उसमें भी मेरा बहुत अच्छा परफॉमेंस थी तो ये आप पढ़ सकते हैं देखिए भगवान सिंग नय अच्छे पारी की शुरुवात की तो ये आप देखिए पढ़ते रही है ये देखिए 16 दिसंबर 27 का ये आटीकल है इसे परगा अब मैं दिखा रहा हूँ आपको ये देखिए मेरा सर्टिवेट ताकि इसको इनको देखके आप भी और अपने प्रेक्टिस करें और आगे बढ़े हैं आपकर सेल्फ कॉंटिंस बढ़ेगा देखिए आपकी कोज भी इतने अच्छे लेवल पर खेले वे हैं तो वह आपक आपकेशन इंजिव देखके मिलता है वहीं देखिए मैं उत्राका टीम को भी राच चुका हूँ नैशनल चेंपेशिप में और ये मेरा इंडिया केम का सट्टिवेट जब मैंने इंडिया केम किया था उडिसा में के बोक्सिंग का उत्रागंड की तरब से पहला मैं अटे कि अब साइक्लिंग निको अप करना है ऐसे लोग करते हैं इस लोग करते हैं यहीं को आप करना है कि हैंने करना ऐसे कि चेंज कि मैं आपको सिखाना कि शिफ्ट नहीं है ओके यह हाद उसे उपर रहेंगे है इस जब आए आप चैंज से परोड़ी करना है जंसे करना है तूर तो प्लद प्लद ऊंट आप जाएब अब आपके शीन आप गर्लेंग नाहीं है त जान बनार यह व्योज़े आपके जाएव गरन पासा हुआ है जारन फाल आपके है कि चेंज है कि इसमें भी करनी है कि इंहेल है कि लिए लेना साथ को छोड़ना भी है कि इस चेंज है फुर्ट आपर बॉडिक अभी करेंगे क्यों कि हम अभी वोक्सिंग की आपको बेसिक स्कृष बताओंगा कि वोक्सिंग की पहले बॉक्सिंग बताओंगा आपको अब आप हमार पशना के अपने आपको कि इस ते मारे अपने आपकों हो चेंज है फिटेंग वसाइज इसमारे जीए साइज भी होते वाटोंगी भी okay exercise for exercise rotation one two three four five six seven eight nine ten ten nine reverse ten nine eight seven six five four three two one अब मैं आपको बता रहा हूँ पांस करने की देखनी को के आपको होता हमाय पास प्रोपर गाड निये हमापा पैड की विफ्का नहीं है तो उस केस में हम किसी पीचीज को टागर बनाके उससे थाप में पंच कर सकते हैं कि यह आपकी हाग की पोजिशन है कि कान के पास है इंपल्स ओंगाड ओपन क्लोज दूसरा हाथ उपर साथ में रहेगा क्योंकि जब कुछ पंच मारता आपको तो रूस्ट डिफेंस करने के लिए हैं तो राइट लव डिफेंस करने के लिए हैं आपको सिंपल बने इंट से वरकाट करने भी इसमें क्या है बैट के भी गड़ते हूं कि शिप्ट करके भी गड़ते हूं कि ओल्ली वन हैंट लग चेंज सेंगे नेंट से अब कि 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 बप्रारा रहा हूं को स्लैपकिक वान चूब कि यांप शिफ्टेंग किक पंच इसे गोलते कॉम्बिनेशन किक पंच अब आगे लेक से जिस पैर से किक कर रहे हैं उसी पंच बारेंगे कि यांप वान चूब कि यांप वान चूब कि यांप टिक फंच इसी बैड से मार रहे हैं और आगे वाले पैर आगे है उससे किक मारेंगे तो आपको मैंने शेट पंच इखाए यार तो इसकी पैक्टिस करनी है रोज आपको ठीक है हंडे टाइम्स हैंडे टाइम्स हैंडे टाइम्स करने डेली के उचिते जादा बढ़ाएंगे उतना आपका पंच में प्रूमड होगी कि वोके बेटा कोवीड फोटोकॉल यूज करते हुए और से अपने पेंट का सेव रहे और कुछ लोग स्विट्नेस करते रहे ताकि आपको वेट बढ़ता है कुछ बंसी डिया कि सीट की भ़ाई ना बढ़े ओके